अगर आप लोग पहला कदम रखना चाहते हैं तो उसमें मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ में आपकी मदद करूँगा। एक्चुअली आज का ये सबसे पहला वीडियो है, ये आपके लिए है कि इसमें हम वो पहला कदम रखें, उससे पहले हमें थोड़ा सा सिलेबस का अंदाज़ा हो। एक्चुअली सबसे पहले हमें exam pattern का पता हो। मतलब अब ये आपके पहले तीन चार वीडियो ऐसे आने वाले हैं जिसके अंदर आज सबसे पहला वीडियो जो है वो पूरा exam pattern है। एक्चुअली hcs क्या है, उसमें कौन कौन सी पोस्ट होती है, कितने एग्जाम होते हैं और कितने कितने एग्जाम में क्या क्या सिनेरियो रहता है, कितने टोटल मार्क्स होते हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट ऑप्शनल हो सकते हैं, वो पूरी गाइडलाइन आज की इस वीडियो में रहेगी। अगले वीडियो में प्रॉपर सिलेबस रहेगा। इसके अलावा हम लोग प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं उसके ऊपर बात रहेगी। और उसके बाद आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे इसी यूट्यूब चैनल पे डेली क्लासेस डेली होगी या हफ्ते में दो या तीन दिन एक आपकी मास्टर क्लास होगी, उसी टाइप से आपके लिए एक वो टाइम टेबल है वो जारी कर दूंगा। लाइव क्लास होगी, वो आपके लिए क्लासेस मिलेगी। बहुत तहे दिल से आप लोगों को सुनना या समझना होगा। तो मेरी आप लोगों को हिदायत है, यूं समझ लीजिएगा कि आप एक रजिस्टर ले आइएगा बढ़िया सा, बिल्कुल साफ प्लेन वाला, क्योंकि आपको आंसर राइटिंग के लिए कुछ वैसे ही प्रैक्टिस समझो करनी है। और वो रजिस्टर लाके आप लोग जो है ना प्रॉपर नित नियम कहे अनुसार प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिएगा। उम्मीद है कि ये वीडियो आप वो देख रहे होंगे जो बच्चा अभी-अभी ग्रेजुएशन या तो पूरा किया है या ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में है, या हो सकता है वो बच्चा अभी ग्रेजुएशन के पास में जाने की कोशिश में है, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में, लेकिन उसका सपना कहीं ना कहीं haryana सिविल सर्विस का है। एक्चुअली देखा जाए तो यूपीएससी और hcs में पिछले एक दो सालों का जो पैटर्न देख रहे हैं तो बिल्कुल वैसा वैसा प्री और मेन दोनों का पैटर्न सेम टू सेम आता जा रहा है, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ तो थोड़ा थोड़ा फर्क डिफरेंस है। वो जैसे जैसे लेक्चर्स आगे बढ़ेंगे वो आप लोगों को मैं बताऊंगा। हाँ, अगर आप राइट स्ट्रेटजी से चलते हैं, सही तरीके से पढ़ाई करते हैं, तो यूं समझिएगा कंफर्म है कि सिलेक्शन हो जाएगा। मुश्किल नहीं है, नामुमकिन नहीं है, थोड़ा सा एफर्ट चाहिएगा होता है, एफर्ट थोड़ा स्ट्रैटेजिक चाहिए होता है, एक लाइनअप एफर्ट चाहिए होता है। अगर सही दिशा में प्रयास किया जाए तो यकीनन जो है ना आपका सिलेक्शन हो ही जाता है। तो कहते हैं ना कि अगर आ, किसी एक जगह पे मान लेते हैं एक पत्थर है, बहुत भारी भरकम पत्थर है या बड़ी सी लकड़ी होती है, तो कुल्हाड़ी से अगर एक ही एक जगह पे एक ही एक जगह पे मारा जाता है तो लकड़ी अलग हो जाती है, पत्थर टूट जाता है, लोहा भी कट जाता है। अगर जगह जगह से लोहा काटने लगेंगे तो नहीं कटेगा, एक ही एक जगह पे अगर आरी का ब्लेड है उसको अगर चलाते हैं तो वो लोहा भी वहां से कट जाता है। तो अगर सही दिशा में एफर्ट डाले जाए, जिस जगह पे पहुंचना चाहते हैं उसी जगह के लिए लगातार उसी दिशा में चलते रहेंगे तो यकीनन पहुंच ही जाएंगे। भले ही धीरे चलें, भले ही तेज चलें, भले ही रुक रुक के चलें, लेकिन चले तो सही उसी दिशा में। दिशा बदलना ही तो गलत है। तो आज अगर आप ये वीडियो आगे कंटिन्यू कर रहे हैं, मैं बड़े ध्यान से, बड़े आराम से।
सबसे पहली बात है कि एग्ज़ाम जो है ना, इसका प्लान क्या है? पूरा सिस्टमेटिक प्लान देखते हैं कि क्या होता है। नॉर्मली आप सबको पता है कि कोई एग्ज़ाम अगर सिविल सर्विस की देने की बात कर रहे हो तो उसकी तीन स्टेज होती है, कॉमन सेंस ही बात है। पहली स्टेज में आपका एग्ज़ाम होता है प्री का, दूसरा स्टेज होता है आपका मेन का, और तीसरा स्टेज होता है फिर आपका इंटरव्यू का। और ये तीन स्टेज अगर आपके क्लियर होते हैं तो इस स्टेज के दौरान आप लोगों का सिलेक्शन भी हो जाता है। सर, कितने समय का ये प्रोसेस होता है पूरा? तो तकरीबन ये एक साल के आसपास इसमें पूरा प्रोसेस लग जाता है, बाकी डिपेंड करता है ये उस कमीशन पे। हो सकता है कि वो सात आठ महीने में भी कंप्लीट करवाया जा सकता है इसको। सर, क्या ये वैकेंसी हर साल आती है? तो इस बात का कोई श्योरिटी नहीं है, ये वैकेंसी hcs के लिए हर साल ही आए, लेकिन हाँ लगभग यूँ समझिएगा कि जैसे 2021 का वैकेंसी आया था 22 का वैकेंसी देखने को मिला है, ठीक है ना? जो 22-23 का वैकेंसी इकट्ठा था, यूँ समझिएगा देखने को मिला है। और अब हो सकता है कि अगर ऐसे लाइन टू लाइन चलते रहे या डिपार्टमेंट में थोड़ी पोस्ट है वो भी वैकेंट है, उसके आधार पे चलते रहें तो 2024 में भी वैकेंसी देखने को मिलेगी आपको ये, भले ही थोड़ी कम या ज़्यादा, क्योंकि एक्चुअली क्या है कि वैकेंसी ऐसी नहीं है कि हज़ारों लाखों में मिलती है, ये वैकेंसी आपको थोड़ी लिमिटेड मिलती है। सौ मिलती है, पचास मिलती है, डेढ़ सौ मिलती है, मतलब अंडर टू हंड्रेड ही तकरीबन आप लोगों को ये टोटल ओवरऑल वैकेंसी देखने को मिलती है, क्योंकि यहाँ पे लिमिटेड नंबर ऑफ ऑफिसर्स जो है ना वो चाहिए होते हैं। तो ये होप है, ये उम्मीद है कि नेक्स्ट ईयर 2024 के अंदर वैकेंसी देखने को मिले आपको। बाकी आप लोगों को ये तो उम्मीद है, आ, देखो 2024 या 25 का, इस बात में द्वंद्व नहीं रखना, इस बात में कंफ्यूजन नहीं रखना कि 24 में नहीं आया तो कोई बात नहीं 25 में आ जाएगा, लेकिन you have to prepare for this. आप लोगों को बहुत अच्छे से प्रिपेयर तो पहले होना पड़ेगा। आप कैसे इस पूरे सिलेबस को अच्छे से पढ़ पाए हैं कि नहीं पाए हैं, और श्योर अगर वन टाइम में सिलेक्शन चाहिए तो आपको एटलीस्ट इस पूरे सिलेबस को फाइव टाइम रिवाइज करना बहुत जरूरी है। ये जितना मैंने आसानी से पांच बार कह दिया है उतना आसानी से करना आ, आसान नहीं है, ठीक है ना। मैंने कहा नामुमकिन नहीं है, लेकिन इसमें एफर्ट बहुत डालने पड़ेंगे। मुश्किल भी नहीं कह रहा हूं मैं तो, मैं तो कह रहा हूं एफर्ट्स बहुत ज्यादा चाहिए। मुश्किल तो दुनिया में कुछ होता ही नहीं है अगर हम एफर्ट्स डालने स्टार्ट कर देते हैं तो। हाँ, वो बात अलग है कि हम सोचते हैं कि हम ये कर जाएंगे, लेकिन उसके लिए रियलिटी में एफर्ट्स नहीं डाल रहे होते हैं, या एक डाल रहे होते हैं तो स्ट्रैटेजिक एफर्ट नहीं होते हैं, मतलब डायरेक्शंस गलत होती है, जिस दिशा में पहुंचना होता है वो दिशा नहीं होती, कोई और ही डायरेक्शन पकड़ लेते हैं। चलिए आपकी मैं मेरी तरफ से जितनी हो पाई उतनी मदद तो देखो करूंगा, उतना महान तो मैं हूं नहीं, लेकिन या उतना ज़्यादा भी कोई एक्सपीरियंस है नहीं कि मेरा पचासों सालों की उम्र होकर उतना एक्सपीरियंस रखा होगा, लेकिन हाँ बहुत सारे गुरुजनों के छत्र छाया में यहाँ तक पहुँच पाए, पढ़ाने लग गए और पिछले सात आठ सालों से पढ़ा रहा हूँ तो उसी एक्सपीरियंस को मैं आप लोगों को जो है ना वो देने की कोशिश करूँगा। और इसके अलावा जो है ना अपने गुरुजनों से या अपनी पढ़ाई के जो भी एक्सपीरियंस को मैंने समझा है या बटोरा है, उसी को मैं आप लोगों को हैंडल करने की कोशिश करूँगा। तो मुद्दई बात पे अगर मैं आने की कोशिश करूँ तो प्री एग्जाम है आपका सबसे पहली बात, और ये एग्जाम जो है ना इसको सिंपली आप लोग एक बात पे नोटिस करेंगे तो इन्होंने लिखा होता है, ऑफिशियली सिलेबस ही बता रहा हूं मैं आपका, फॉर स्क्रीनिंग ओनली, मतलब इसके मार्क्स आपके फाइनल के अंदर ऐड नहीं होने वाले हैं। ये स्क्रीनिंग है इन द सेंस, ये आपको प्री इसलिए लिया जाता है ताकि सेकेंडरी एग्जाम में या यूं कहिएगा मेंस एग्जाम में आप लोगों को बिठाया जा सके, कितने लोग मेंस में बैठेंगे इसको चेक करने के लिए। इसी प्री एग्जाम में ही दो पेपर होते हैं, सेम दिन पेपर होते हैं, एक मॉर्निंग में होता है, एक इवनिंग में होता है। तकरीबन समय एक सुबह 10 से 12 रखते हैं और एक आगे रखते हैं, ये आगे शाम को 3 से 5 रख लेते हैं या 2 से 4 रखते हैं, वो डिपेंड करता है क्या रहता है। तो पहला पेपर होता है एक जीएस का होता है जिसको आप लोग जनरल स्टडीज कहते हैं, मॉर्निंग शिफ्ट में यही करवाते हैं। ये सेकंड जो होता है वो होता है C SAT, civil service aptitude test होता है। ये दोनों के दोनों पेपर जो है ना वो 100 मार्क्स के होते हैं। इन दोनों ही पेपर के अंदर वन बाय फोर्थ आपकी, सॉरी वन बाय फोर्थ जो है ना ये नेगेटिव मार्किंग होती है, यानी कि पॉइंट टू फाइव परसेंटेज की आपकी नेगेटिव मार्किंग है। कहने का सीधा सा मतलब है कि अगर आप लोग चार क्वेश्चन गलत कर देते हैं ना तो एक सही वाला कट जाएगा आपका। सिंपल सादी भाषा में मतलब इसका यही है। अच्छा, ये दोनों एग्जाम है, इन दोनों एग्जाम में एक एग्जाम जो है ना वो क्वालिफाइंग है, और वो कौन सा है? ये वाला क्वालिफाइंग है। ये क्वालिफाइंग है कितना सर? ओनली 33% परसेंटेज नंबर इसके अंदर लाने होंगे। 33% नंबर अगर लगाते हैं तो इसको आप लोग जस्ट क्वालिफाई कर जाएंगे। मतलब यूं समझिएगा कि 100 में से अगर आपके 33 नंबर आ गए हैं तो क्वालिफाइंग कर जाएंगे आप लोग। हाँ, इसमें एक खास बात यह है, आप ये सोच रहे होंगे चलो ठीक है इसको तो हल्के में ले लेते हैं और इसके ऊपर आ जाते हैं। मैं आपको थोड़ा बता देता हूं कि इसका आजकल लेवल बहुत ज्यादा ऊंचा उठता जा रहा है दिन प्रतिदिन। इंजीनियर्स के जो इंजीनियरिंग किए हुए छात्र हैं या बहुत अच्छे लेवल की जो पढ़ाई कर चुके हैं उनके भी धीरे धीरे पसीने छूट रहे हैं। कहीं तुम्हें लगता है कि 100 में से 33 ही तो नंबर लेने हैं, ले लेंगे आसानी से। उतना आसानी से नहीं है, हाँ लिए जा सकते हैं अगर एफर्ट डाले हुए हैं तो आसानी से क्या पता आ भी जाएं आपके। लेकिन हाँ, अच्छे लेवल की इंग्लिश आ रही है, पैराग्राफ्स आ रहे हैं, रीजनिंग बहुत अच्छी आ रही है, मैथमेटिक्स है, मतलब ठीक आ रहा है पेपर कह सकते हो, एक लेवल दिखता है कहने का मतलब है। तो सर ये कोई जरूरी है क्या? हमें तो पहले इस पे फोकस करना बिल्कुल जरूरी है। क्यों? कि अगर मान लो आपके इस वाले एग्जाम में 33% मार्क्स नहीं आए तो आपका ये वाला पेपर चेक ही नहीं होगा, भले ही आपने इसमें से 100 में से आपने 80 क्वेश्चन बिल्कुल ठीक ठाक कर रखे हो। आप सोच रहे हो कि मेरा तो 80% मार्क्स आ जाएंगे इसमें, अगर इसमें आपके 32 नंबर आए हैं तो आप ये पेपर में फेल, तो वहां पे आपका ये पेपर चेक होने ही नहीं जाएगा।
तो मतलब यूँ समझिएगा कि ऐसा कुछ नहीं है, एफर्ट्स डालने हैं तो मैं आपको सही दिशा में लेने की जाने की कोशिश करूँ तो वो बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि ऐसी बात कि इसको पढ़ लो इसको छोड़ दो, ऐसा नहीं होता है। छोड़ना किसी को नहीं है, आपको बहुत अच्छे से प्रिपेयर होके जाना पड़ेगा स्ट्रैटेजिक तरीके से। अच्छा, अब यहाँ पे एक बात आती है, सर एक काम करते हैं, इसके लिए हम लोग लास्ट टेन ईयर के पेपर लगा लेते हैं। नहीं, तुम शुरुआत ही कर रहे हो तो ठीक ढंग से करो, भले ही उसमें वक्त लग जाए वो चलेगा, लेकिन अच्छे से करनी पड़ेगी। मतलब क्या सर, मतलब क्या है कि इसका भी एक सिलेबस है, अपन इसका सिलेबस देखेंगे, ठीक है ना। हालाँकि मैं इसका टीचर तो नहीं हूं, मैं इसको पढ़ा तो नहीं पाऊंगा, मैं तो आपको केवल इसी वाले पार्ट में, इसी वाले सेक्शन में मदद कर पाऊंगा, लेकिन मैं इतना बता सकता हूं कि इसका सिलेबस क्या है या रिगार्डिंग इससे रिलेटेड जो सब्जेक्ट इसमें है, भाई लॉजिकल रीजनिंग है, मैथमेटिक्स है, या एप्टीट्यूड वगैरह आपका आता है, या इंग्लिश है आपका, तो उसके लिए आप लोग रिलेटेड फैकल्टी से भी ज़्यादा पूछ सकते हो, उसके लिए डायरेक्शन ले सकते हो। तो जो इसका सिलेबस है उस सिलेबस में जो जो पॉइंट है उनको एक बार अच्छे से क्लियर करना पड़ेगा। अब देखो, ये सिविल सर्विस एक बहुत गजब की चीज़ है। कैसे गजब की चीज़ है सर? इन सभी चीजों को पढ़ते पढ़ते आपके पास इतनी अच्छी खासी नॉलेज हो जाती है कि आप इस लेवल के तो हो ही हो, इस लेवल के साथ साथ आप और बहुत सारे एग्जाम के लायक भी बन जाते हो। हालाँकि डायरेक्शन नहीं बदलनी है, मेरी बात पे फोकस करना आप लोग। मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, कहना ये चाह रहा हूँ कि डायरेक्शन नहीं बदलनी। ऐसा नहीं कि ये पढ़ते पढ़ते दिल किया, बीच में कोई और एग्जाम आया, चलो आज वो भी दे लेते हैं, दीजिएगा एग्जाम, ठीक है ना, लेकिन भटकना नहीं है। पर मकसद रखना है एक, तभी तभी जाके उस मकसद को क्लियर किया जा सकता है। हाँ, जगह जगह बार बार मकसद ही बदल दिए हैं तो ये पास नहीं हुआ, क्योंकि ये मजाक तो नहीं होता है। इसमें बहुत ही ज्यादा सीरियस एस्पिरेंट जो होते हैं ना, वही जा पाते हैं आज के समय में, क्योंकि आज के समय में कंपटीशन बहुत हो गया है। तो अगर सही तरीके से सही रैंक लाना है आपको, आप टॉप टेन में, टॉप फिफ्टी में आना चाहते हो, तो आपको डायरेक्शन नहीं बदलना। लेकिन हाँ, ये तो कहना गलत नहीं होगा कि ये प्लान ए के साथ ये अपने आप आपके प्लान बी सी डी भी तैयार कर देता है अपने आप। मतलब आपको नालायक नहीं छोड़ेगा, बहुत अच्छा लायक बना के छोड़ देगा। इसकी यही महिमा है, इसी की यही कृपा होती है सिविल सर्विस एग्जाम की आपकी। बात समझ में आई? ठीक है सर। तो इसके भी पॉइंट है, इसके भी पॉइंट है। बाकी सिलेबस को मैं आगे डिस्कस करूंगा, फिलहाल के लिए एग्जाम का प्लान डिस्कस कर रहा हूं। दोनों एग्जाम होंगे, दोनों एग्जाम में 0.25 परसेंटेज की नेगेटिव मार्किंग होगी, क्वालिफाइंग के लिए 33 परसेंटेज मार्क्स फिक्स है। ये सब बातें मैंने आप लोगों को शेयर कर दी। अब बात ये आती है आपकी कि जो आपका प्री एग्जाम होता है, अगर वो पास हो जाता है तो उसके बाद में क्या होता है, उसके बाद में आपको मेंस में जाना होता है। तो मेंस में जाने का क्राइटेरिया ये क्या करते हैं, जितनी भी टोटल नंबर ऑफ पोस्ट होती है, जो भी पोस्ट होती है उस पोस्ट का मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करते हैं ये, ठीक है ना, ट्वेल्व, ठीक है ना, twelve times of the number of advertise post, जितनी भी पोस्ट आपको इन्होंने एडवर्टाइजमेंट में डाली है उसको गुना बारह करेंगे, उतने ही कैंडिडेट ये मेंस में लेके जाएंगे। जितनी भी पोस्ट होगी उसका गुना बारह करके ये ले जाएंगे, मेंस के अंदर ले जाएंगे।
जैसे ही मेंस में आपको लेके जाते हैं तो मेंस के अंदर एग्ज़ाम होता है, रिटन एग्ज़ाम, और यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ ये एमसीक्यू वाला नहीं है। प्री के अंदर दोनों एग्ज़ाम थे, वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन थे। हालाँकि जो वो एमसीक्यू आते हैं वैसे क्वेश्चन यूपीएससी का सेम पैटर्न है, मतलब आप समझते होंगे स्ट्रेट फॉरवर्ड डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं होते हैं, क्वेश्चन के अंदर क्वेश्चन होता है। और एचपीएससी ज्यादातर जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस देखने को मिला वो ये कि मिलान करने वाले क्वेश्चन तो बहुत आते हैं, मैचिंग वाले, ठीक है ना, match the following, match the following, ऐसे चार पाँच ऑप्शन रहते हैं। हम पीवाईक्यू पेपर भी यहाँ पे सॉल्व करेंगे, उसके बाद ही हमारे सिलेबस को स्टार्ट करेंगे आगे जाके हम लोग, ठीक है। तो मतलब ये हुआ आपका कि ये आपका मेंस एग्जाम जो है ना ये सब्जेक्टिव है, जो प्री एग्जाम है वो ऑब्जेक्टिव है, दोनों ही पेपर सी सेट भी और जीएस भी दोनों ही पेपर ऑब्जेक्टिव है। ये पेपर आपके चार होंगे यहाँ पे, और ये चारों के चारों पेपर जो है ना आपके सब्जेक्टिव होंगे, मतलब यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा। इसलिए मैंने एक स्टार्टिंग में कहा था कि एक रजिस्टर ले आइएगा जो बिल्कुल प्लेन रजिस्टर है, और लिखने की आदत डालिएगा अभी अभी, और अच्छी साफ लिखाई की भी आदत डालिएगा, प्रॉपर नोट्स बनाइएगा ही बनाइएगा, और बहुत अच्छे तरीके से, और स्पेलिंग मिस्टेक कम से कम हो। आप हिंदी इंग्लिश जो भी लैंग्वेज चूज करें दोनों की स्पेलिंग इन द सेंस वहाँ मात्रा की गलतियाँ कम हो और यहाँ पे आपकी स्पेलिंग मिस्टेक कम हो। और ये कब हैबिट बनेगी जब आप लिखना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि आजकल का जमाना सोशल मीडिया का हो गया तो यहाँ लिखने की आदत छूट चुकी है। मैं ये नहीं कहता आप इंटेलिजेंट नहीं है, दिक्कत ये है कि बस आपकी लिखने की आदत कम हो चुकी है। और एक बात थोड़ा ध्यान रखिएगा, मैं बहुत ढंग से ही बात कह रहा हूँ, जिस दिन तुम लोगों ने किताबें और नोट्स बनाना स्टार्ट कर दिया और लिख लिख के याद करना स्टार्ट कर दिया, श्योरिटी है लिखवा के ले लेना, तुम लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा, तुम लोग आसानी से जो भी तुम्हारा मकसद टारगेट लेके बैठे हो वो आपका क्रैक भी हो जाएगा। बात को तुम समझे होंगे, ठीक है। तो इसके अंदर टोटल पेपर होते हैं चार। चार पेपर में पहला पेपर है इंग्लिश है, इंक्लूडिंग इंग्लिश एसे। अब आप इंग्लिश का है तो जाहिर सी बात है इसमें तो आपका लैंग्वेज इंग्लिश का ही होने वाला है, हंड्रेड मार्क्स का ये आपका रहेगा। अच्छा हिंदी है, इसमें हिंदी देवनागरी स्क्रिप्ट वाला हंड्रेड मार्क्स का यही रहेगा। इनकी तो लैंग्वेज होगी फिक्स, हिंदी है तो हिंदी, इंग्लिश है तो इंग्लिश। अब बात आती है जीएस की। अब सर एक बात बताइएगा, ये जीएस का पेपर है तो मैं इसको कौन सी लैंग्वेज में दूँ, मैं इसको हिंदी में दूँ या इंग्लिश में दूँ? और या मैं ऐसा कर लूँ क्या कि कुछ एक ही चीजें जो मुझे हिंदी में आती है मैं हिंदी में लिख देता हूँ और कुछ एक ही चीजें मुझे इंग्लिश में आती है मैं वो लिख लेता हूँ। नहीं, ऐसा नहीं चलेगा। इस बात को मैं स्पेशली मेंशन करना चाहता हूँ। ये बच्चों के मन में एक डाउट रहता है कि चलो ऐसा करेंगे, कुछ ऐसा नहीं। जो लैंग्वेज आपने सेलेक्ट की है वही लैंग्वेज में आपको लिखना पड़ेगा, भले ही आप प्योर इंग्लिश में लिखें, भले ही आप प्योर हिंदी में लिखें, वो आपकी इच्छा की बात है, लेकिन जो आपने सेलेक्ट कर लिया आपको उसी लैंग्वेज पे ही रहना पड़ेगा। ऐसे आधा अधूरा करोगे तो वैसे तो आप आधे अधूरे रह जाओगे, कहीं घर के ना घाट के, ऐसी ही बात रहेगी। और वन ऑप्शनल सब्जेक्ट, पहले क्या होता था एचपीएससी के अंदर दो ऑप्शनल सब्जेक्ट हुआ करते थे, लेकिन बीस इक्कीस के बाद में एक न्यू पैटर्न आया था, उसके अंदर अभी ये सिंगल ऑप्शनल सब्जेक्ट है।
ये ऑप्शनल सब्जेक्ट आपके लगभग उनतीस है लिस्ट में और इन लिस्ट में से आप लोग चूज कर सकते हो कि कोई भी, जैसे फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर है, animal husbandry and veterinary science है, एंथ्रोपोलॉजी है, बोटनी है, केमिस्ट्री है, civil engineering, commerce and accountancy है, एक इकोनॉमिक्स भी है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, इंग्लिश लिटरेचर है, जियोलॉजी है एंड जियोग्राफी है। के अलावा हिंदी लिटरेचर है, इन देवनागरी स्क्रिप्ट है, इंडियन हिस्ट्री है, लॉ है, मैथमेटिक्स है, मैनेजमेंट, मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, मेडिकल साइंस है, फिजिक्स है, फिलॉसफी है, political science and international relation है, साइकोलॉजी है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इसमें आता है। इसमें आता है पंजाबी लिटरेचर है, स्टैटिक्स है, सोशियोलॉजी है, संस्कृत लिटरेचर है एंड जूलॉजी है। ये टोटल 29 सब्जेक्ट की जो है ना लिस्ट दे रखी है ऑफिशियली। अपना एक बात थोड़ा सा बता देता हूं मैं, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि सारे ही सब्जेक्ट सर सोशियोलॉजी लेते हैं या ज़्यादातर मैंने देखा है कि सर एंथ्रोपोलॉजी लेते हैं तो हम भी वही ले लेते हैं। ये गलती मत करना। सारे क्या कर रहे हैं, सारे तो कुएं में गिर रहे हैं, हम कुएं में थोड़ी ना गिरना है। सारे तो गाली गलौज कर रहे हैं, सारे तो दारू बीड़ी पी रहे हैं, तो आप लोग कुछ ऐसा करेंगे क्या? नहीं, सब जो कर रहे हैं वैसा नहीं करना, आपको करना है अपने आप से पूछ के। सर मेरे को तो अपने आप से पूछना ही नहीं आता है, मेरा तो मन कुछ कह ही नहीं रहा है, मेरे को तो इनमें से कुछ भी नहीं आता। कोई बात नहीं, तुझे नहीं आता, पर मैं वही सिलेक्ट करने के लिए आपका मेंटर हूँ। क्यों? सबसे पहला काम है इन उनतीस में से सिलेक्ट करने का एक तरीका ये है कि आप लोग ये देखिएगा कि आपका ग्रेजुएशन किस सब्जेक्ट में चल रहा है। इन उनतीस की लिस्ट में से कोई तो आपका होगा ही वैसे तो, ठीक है ना, कि इन उनतीस की लिस्ट में नहीं है उसके बारे में बाद में बात बात करते हैं, लेकिन फिलहाल कोई तो एक होगा ही। फॉर एग्जांपल आप हिस्ट्री आपके ग्रेजुएशन में रहा होगा, इंजीनियरिंग में आप सिविल इंजीनियरिंग कर रहे हो, केमिस्ट्री, बॉटनी, साइंस कोई आपका चल रहा होगा, फिजिक्स चल रहा होगा। तो पहली आपको हंड्रेड परसेंट डायरेक्शन है कि आप जो आपके ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट है वही ऑप्शनल ले लीजिएगा। ऐसा क्यों सर? ऐसा इसलिए कि यार तुमने तीन साल तक उसको पढ़ा है ग्रेजुएशन में, इंजीनियरिंग किया चार साल तक तुमने पढ़ा है, तो तीन चार साल लगातार जब आपने जिस सब्जेक्ट को पढ़ा है, अब उस सब्जेक्ट का बेसिक बहुत अच्छा आपका क्लियर है और के अलावा आपको थोड़ा और डिटेल पढ़ोगे आसानी हो जाएगी ऑप्शनल को। और optional subject game changer subject होता है एक्चुअली। सर वो सब्जेक्ट जो ऑप्शनल ग्रेजुएशन में हमने लिया था ना, वो तो हमें खुद ही नहीं पता। ग्रेजुएशन बारहवीं के बाद में घर वालों ने पकड़ा दिया था और किसी के देखा देखी में हमने वो सब्जेक्ट ले लिया था, हमें तो खुद पता ही नहीं था। हमें तो ग्रेजुएशन पूरी होने के बाद पता लगा था अच्छा ये भी कोई सब्जेक्ट था क्या। तो हमारी उस सब्जेक्ट में कोई पर्सनली इच्छा नहीं थी, वैसे ही दिलवा दिया गया। और सर उस सब्जेक्ट को तो हमने रो रो के पूरा किया है तीन साल तक, आप कह रहे हो उसको फिर पकड़ लो। और अगर ये सिचुएशन आपकी है तो इस कंडीशन में आप क्या करें, इस कंडीशन में आप यूँ करें कि जो सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट बनता है, जैसे देखो क्या है, उनतीस के उनतीस तो आप पकड़ने से रहे। फॉर एग्जांपल आप आर्ट्स के स्टूडेंट है तो कॉमन सेंस की बात, आप केमिस्ट्री, बॉटनी, सिविल इनकी तरफ तो आप जाओगे ही क्यों, ये तो आपकी सब्जेक्ट लिस्ट से अपने आप ही एलिमिनेट होते दिखाई दे रहे हैं। लेकिन कुछ एक ही सब्जेक्ट है जो आप एक दो तो खैर चार पांच कॉमन सब्जेक्ट है जिनमें आप लोग थोड़ा सा इंटरेस्ट दिखाओगे। उनको आप एक काम करो, एक एक दो दो दिन पढ़ पढ़ के देख लो, जिसमें थोड़ा पढ़ने से इंटरेस्ट बन रहा है। हालाँकि ये कहना एकदम से जज करना इतना ठीक नहीं है, लेकिन इसके अलावा कोई और आपके पास ऑप्शन भी नहीं है। तुक्का मारने से तो अच्छा है कि छोटा सा एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट तो खैर कर ही लिया जाए। तो दो दो चार चार दिन ऐसे पढ़ के देख लो, थोड़ा टफ टॉपिक पढ़ के देख लो, उसमें से तो जल्दी समझ में आ रहा है या जल्दी सीखने को दिख रहा है आपका, तो उस सब्जेक्ट को आप लोग जो ना, ऐसा नहीं कि किसी की वीडियो देख के, वो तो खुद समझा ही देगा, समझाने वाला तो कोई कुछ भी समझा देगा। खुद पे थोड़ा सा फोकस करना है, खुद क्या समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा आपको। तो अगर आ रहा है तो उसमें से वो सब्जेक्ट आप लोग सिलेक्ट कर लो तो ज़्यादा ठीक रहेगा। बात समझ में आ गई? तो किसी के कहे नहीं सिलेक्ट करना है, खुद से पूछ के, क्योंकि खुद की पावर, खुद का अगर आपका थोड़ा सा कैपेसिटी होगा ना तो ही जाके आप लोग क्रैक कर पाओगे। मेरे कहने से क्या होता है, मैं तो कह दूं मुझे तो बॉटनी बहुत पसंद है, मुझे तो केमिस्ट्री बहुत पसंद है, मुझे तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, मेरा तो जो बी टेक है वो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग है, तो मैं तो कह दूंगा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग ले लो, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग ले लो, सिविल ले लीजिएगा, एग्रीकल्चर मेरा इंटरेस्ट है उसमें। किसी कहने से कुछ नहीं होता है वो। अच्छा, कोई कहता है एंथ्रोपोलॉजी बहुत छोटा होता है, सोशियोलॉजी कम होता है, छोटा बड़ा कुछ नहीं होता है, इंटरेस्ट की बात होती है। जिसमें तुम्हारा इंटरेस्ट है वो कितना ही लेंथी क्यों ना हो, उसमें आप बहुत अच्छे से मोती से गाढ़ा होगे। होपफुली इस बात को समझे होंगे। इसी बात को कंटिन्यू हम धीरे धीरे आगे के लेक्चर्स में भी करेंगे, अभी जरूरत रहेगी तब, ठीक है। ठीक है सर, अब तो ये तो बात होगी है आपकी यहाँ पे इंग्लिश इंक्लूडिंग एसे वगैरह जो है ना इसके अंदर दे रखा है, हिंदी है, जनरल स्टडीज है। मतलब कहने का मतलब है कि ये तीन सब्जेक्ट तो कंपलसरी है ही है, ये तो करने ही करने, इंग्लिश, हिंदी और जनरल स्टडीज तो है ही है। चौथे वाला ऑप्शनल है, उसका क्या सिलेक्शन था वो तो मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है ना। हाँ, ये बात मैंने आपको मेंशन अच्छे से कर दी है। Candidate but not candidate shall be permitted to answer any one paper partially in Hindi और पार्शली इन इंग्लिश। आधा अधूरा वाला नहीं करना, एक ही भाषा में लिखना पड़ेगा जो भी लिखना है। इन एक पेपर के लिए तीन घंटे मिलता है, ठीक है ना, मतलब एक पेपर के लिए तीन मिलता है तकरीबन, या दो या तीन दिनों के अंदर मेंस पूरा होता है आपका, ठीक है ना। डिपेंड करता है कमीशन के ऊपर, डिपेंड करता है क्या क्या डेट दी जाती है स्कूल वगैरह के अंदर, दो दिन लग जाते हैं, तीन दिन भी लग जाते हैं, ठीक है ना। तो हर एक पेपर के लिए तीन घंटे जो है ना आपके दिए जाते हैं, ये भी थोड़ा सा आप मेंशन रख लेंगे इसको भी। अच्छा, अगर आप लोगों का सिलेक्शन की बात की जाए, वैसे तो खैर कट ऑफ वगैरह है, लेकिन ओवरऑल मतलब कम से कम मिनिमम क्राइटेरिया कोई रखा गया है तो वो रखा गया है फोर्टी फाइव परसेंटेज का क्राइटेरिया रखा गया है, ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है ना। एटलीस्ट आपका जो है ना ये है कि पर्सनैलिटी टेस्ट के अंदर जाना चाहते हो तो 45 percentage marks in the aggregate of all written papers and score a minimum 33 percentage marks in in Hindi और देवनागरी स्क्रिप्ट एंड इंग्लिश। मतलब क्या है कि हिंदी और इंग्लिश में तो कम से कम तैतीस तैतीस परसेंटेज चाहिए, और बाकी जो जीएस वाले हैं उनके अंदर कम से कम 45 परसेंटेज मिनिमम मार्क्स चाहिए, तब आप लोगों को वहां पे <clears throat> एंट्री मिलेगी इंटरव्यू के लिए।
कट ऑफ रहेगी, लेकिन एटलीस्ट ये भी नहीं है कि आप मतलब इससे भी नीचे ले आओ, एटलीस्ट ये तो एक क्राइटेरिया रख ही दिया है इन्होंने, ठीक है ना। कैलकुलेटर वगैरह ले जाना सर अलाउ होता है क्या? तो कोई कैलकुलेटर एग्जामिनेशन हॉल में आप नहीं लेके जा सकते हैं। अब बारी आती है कि आपने अगर पहला लेवल भी क्रैक किया तो था, तो दूसरे पे भी आगे थे आप लोग। दूसरा बहुत ज़्यादा मेहनत मांगता है आपको, नो डाउट वो मेहनत को तो करना ही है। थर्ड लेवल पे आती है बारी तो वो आता है आपका इंटरव्यू, पर्सनालिटी टेस्ट कहिएगा या वाइवा वॉइस कहिएगा आप लोग, ठीक है ना। वाइवा जो इंटरव्यू अपना होता था ना कॉलेज में, उस टाइप से समझिएगा। 75 मार्क्स का है ये। अब ये तो पर्सनालिटी टेस्ट है और इसके बारे में तो बहुत सारी बातें हो सकती है, ये तो बहुत बाद की बातें हैं कि क्या पूछा जाता है क्या नहीं है। ऐसा वो मत करना कि शुरुआत से डे फर्स्ट से आप इंटरव्यू की तैयारी करने लग जाओ। मतलब एक दो को ऐसा भी देखा गया है कि इतने ओवर कॉन्फिडेंट होते हैं कि चलो बाकी सब छोड़ो, इंटरव्यू मुश्किल है, उसी की तैयारी करना स्टार्ट करते हैं, पर्सनैलिटी बनाना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, पर्सनैलिटी बना सकते हैं, लेकिन वो पार्ट ऑफ हो सकता है, मतलब इसके ऊपर जी जान नहीं झोंकनी है, जी जान झोंकने वाले अभी लेवल दो और बहुत बड़े हैं, ठीक है। पोस्ट इसके अंदर अब जो मेजरली मेन पोस्ट आती है वो यही कुछ 10-12 पोस्ट है आपके, लाइक हरियाणा सिविल सर्विस जो एग्जीक्यूटिव ब्रांच मेन पोस्ट जिसके लिए आप प्रिपेयर करोगे या थोड़ा ज़्यादा बच्चों का टारगेट रहता है। के अलावा आपकी डीएसपी की पोस्ट रहती है, डेप्यूटी सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस रहते हैं, एक्साइज एंड टैक्सेशन ऑफिसर है, और district food supply and controller की पोस्ट है, ए क्लास तहसीलदार की पोस्ट होती है इसमें, असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी की पोस्ट है, assistant excise and taxation officer की पोस्ट है, BDPO block development panchayat officer, traffic manager, district food and supply officer, assistant employment officer. ये जनरली आपकी जो है ना सारी की सारी पोस्ट है, इनके लिए आप बच्चे लोग तैयारी करोगे। एक्चुअली जो टॉप रैंकर्स होते हैं उनको वो मिलती है धीरे धीरे अकॉर्डिंग टू रैंक। ये सारी ग्रुप ए की ही पोस्ट है, ये कोई ऐसे खराब पोस्ट नहीं है समझिएगा, सभी अपने आप में बहुत ही वैल्यूबल पोस्ट है। तो आप किसी को ऊंचा नीचा तो खैर क्या ही देखना, कोई भी मिले आपको तो बहुत अच्छा है। टारगेट आप यहाँ रखो वहाँ रखो, कोशिश तो रखो कि टॉप की ही रखो आप टारगेट, ठीक है। चलिए खैर वो आगे की बात है। अब सर कौन फॉर्म भर सकता है? कोई भी फॉर्म भर सकता है, ठीक है ना, कोई भी भर सकता है, मतलब भारत का होना चाहिए, सिंपल सी बात है। पहली बात, नेपाल का नहीं भर सकेगा, भर सकता है, भूटान का भर सकता है, ठीक है ना, तिब्बतियन रिफ्यूजी भर सकता है आपका, ठीक है ना, बाकी और बहुत सारे श्रीलंका, ईस्ट अफ्रीकन, ठीक है ना, पाकिस्तान, बर्मा, ठीक है ना, ये ये आपके बहुत सारे जगह है। खैर आपके तो यहाँ आप जाम्बिया वगैरह के तो आप होंगे नहीं, भर सकते हो फॉर्म। खैर सबसे बड़ा सवाल यही होता है कि सर मैं राजस्थान से हूँ, सर मैं यूपी से हूँ, सर मैं बिहार से हूँ, तो क्या मैं एस दे सकता हूँ? दे सकते हो भैया, पर हाँ वो जनरल कैटेगरी में काउंट हो गए आप लोग, पर आप दे सकते हो, कॉमन सेंस ही बात है ये, ठीक है।
अब क्या बात है सर, एज लिमिट क्या है? डीएसपी की पोस्ट को छोड़ के बाकी सभी एग्जाम के लिए आप 42 साल से ऊपर नहीं होने चाहिए, तो आप 42 साल तक की आपकी एज है वो होनी चाहिए, ठीक है ना। ये पिछले साल का एक नोटिफिकेशन था 2021 का, उसको मैंने देखा, बाकी हर साल अलग ही रहेगा, पर ये एज लिमिट तो वो हर साल अलग अलग नई नई दे देंगे। तो मिनिमम आपकी 18 होनी चाहिए और मैक्सिमम आपकी जो है ना वो 42 होनी चाहिए, ठीक है ना। हाँ, ये ध्यान रखिएगा कि अगर डीएसपी बनना है तो वो 18 से 27 के बीच का ही होना चाहिए, ठीक है ना। डीएसपी की पोस्ट पे जाना है तो जो आपको डीएसपी डायरेक्ट बनना है तो आप 18 से 27 के बीच में होने चाहिए। बाकी के अलावा जो मैंने आपको ये 11 पोस्ट दिखाई थी, इनमें से इस पोस्ट के लिए बस आपको 18 से 27 चाहिए होता है, ठीक है ना। बाकी सभी इस पोस्ट को छोड़ के 18 से 42 के बीच में आप लोग जो है ना वो भर सकते हैं। ग्रेजुएशन आपकी कंप्लीट होनी चाहिए, अपीयरिंग वगैरह का कोई लेना देना नहीं है, ठीक है ना। कंप्लीट ग्रेजुएशन के बाद ही आप इसके अंदर एंटर कर पाएंगे। ये भी एक छोटा सा डाउट हो सकता है, तो पूरा हुआ आपका। चलिए सर, एज लिमिट भी हो गया। अब बात आती है एज रिलैक्सेशन वगैरह की भी आती है क्या, तो वो नॉर्मल जो एग्जाम में रहता है बाकियों में तो वो भी इसमें भी रहता है। फॉर एग्जांपल अगर आप एससी कैटेगरी में आते हो या शेड्यूल ट्राइब में आते हो तो फाइव ईयर है, बैकवर्ड क्लास के लिए भी फाइव ईयर है, मिलिट्री पर्सन के लिए सब कुछ वो नॉर्मल जैसे रहता है आपका। अनमेरिड वुमेन्स के लिए भी इसमें फाइव ईयर का रिलैक्सेशन दे रखा है, ठीक है। तो जो नॉर्मली रहता है आपका क्राइटेरिया सभी एग्जाम के अंदर वो सेम ही है, यहाँ पे कुछ खास अलग है भी नहीं, ठीक है सर। हाँ, डीएसपी के लिए थोड़ा सा रूल एंड रेगुलेशंस है, हाइट चेस्ट भी उसमें मेजर की जाती है, फिजिकल मेजरमेंट भी है, बाकी किसी पोस्ट में कोई फिजिकल मेजरमेंट नहीं है, इसमें तो है। मेल कैटेगरी के लिए पाँच फुट सात इंच तकरीबन जो है ना एक सौ सत्तर पॉइंट एक आठ सेंटीमीटर की हाइट चाहिए। चेस्ट उसकी जो है ना ये चाहिए आपकी विदाउट एक्सपेंशन और एक्सपेंशन के साथ में। वुमेन के लिए जो है ना पाँच फुट दो इंच लगभग एक सौ सत्तावन पॉइंट पाँच जीरो सेंटीमीटर की हाइट चाहिए और इनके लिए ये वाला मेजरमेंट एरिया होता नहीं है, ठीक है। चलिए सर, उसके बाद में बात आती है सर इस फॉर्म को अगर हम भरते हैं तो इसके लिए फीस कितना लगता है। तो इस फॉर्म को अगर भरा जाता है तो जनरल कैटेगरी के लिए जो है ना एक हज़ार रुपये लगते हैं मेल कैंडिडेट के लिए, ठीक है ना। जनरल है या अगर वो डिपेंडेंट पर्सन भी है सभी के लिए, और लड़कियों के लिए इसमें 250 लगते हैं। S C, B C A, B C B और ई डब्ल्यू एस अगर इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है, इन सब के लिए ढाई सौ रुपये लगते हैं। और ऑल पर्सन विद डिसेबिलिटीज, अगर कोई डिसेबिलिटी से ग्रस्त है तो और 40 परसेंट कम से कम डिसेबल वो सर्टिफिकेट बना होगा, उनके लिए कोई फीस नहीं होती है, वो नील रहता है। तो ये कुछ उनका फीस वाला क्राइटेरिया दिखाई देता है, ठीक है। सो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे स्टूडेंट, भाइयों बहनों, जो भी आप मानते हो, दोस्त मानो, तो आपके लिए पहला कदम ये था, ठीक है ना। एक छोटी सी बात आपको समझ में आई होगी, कुछ डाउट रहा है तो आप बिल्कुल पूछ सकते हैं। इनिशिएटिव कैसा है इसका फीडबैक दे सकते हैं। आप लोगों का मुझे बहुत तहे दिल से सहयोग चाहिएगा, ठीक है ना। अगर आप सीरियस एस्पिरेंट है तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये वाला चैनल है। आप अपने हिसाब से जो आपकी सीरियस लोग हैं, हम सीरियस लोगों का एक ग्रुप क्रिएट कर सकते हो, बता सकते हो कोई बहुत ज़्यादा ऐसा सीरियस एस्पिरेंट है तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप मर्यादा छोड़ें, डिसिप्लिन छोड़ें। कहे अनुसार काम करना, जितना कहा जाता है उतना काम करना। टेस्ट कभी लूँ आपका मैं तो उस टेस्ट को बड़ी बखूबी निभाना आप लोग। मैं मेरी तरफ से जितनी मदद कर पाऊंगा करूंगा। सीरियस अगर आप होंगे तो आपका बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, ठीक है। शुक्रिया, राधे राधे। श्री जी आप पे कृपा बनाए रखें। मिलूंगा मैं आपको एक अगले पार्ट के अंदर जिसमें मैं सिलेबस डिस्कस करूंगा कि क्या पढ़ना चाहिए, कहां से पढ़ना चाहिए। आज हमने एग्जामिनेशन डिस्कस कर दिया है, सिलेबस डिस्कस करेंगे धीरे धीरे हम लोग इसके पूरे सीक्वेंस, फिर P I Q, P Y Q और फिर हम लोग टॉपिक से स्टार्ट करेंगे डायरेक्ट, ठीक है।